नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में, Realme Nazo 50i vs Xiaomi Redmi 9 Prime का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, नाजो 50i में 6.5 इंच जबकी Redmi 9 Prime में 6.43 इंच की लेंथ मिलती है जोकी नाजो 50i से कम है Width की बात करें तो, Naso 50i में 3.01 इंच जबकी Redmi 9 Prime में 3.03 इंच की Width मिलती है बात करें थिकनेस की तो, Naso 50i में 0.35 इंच जबकी Redmi 9 Prime में 0.36 इंच की थिकनेस मिलती है जो की सेम जैसी ही है अब बात करते हैं वेट की तो, Naso 50i में 195 ग्राम्स जबकी Redmi 9 Prime में 198 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम दिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही इपस LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो Naso 50i में 20 रेशियो 9 जबकी Redmi 9 Prime में 19.5 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइस की बात करें तो Naso 50i में 6.5 इंचर जबकी Redmi 9 Prime में 6.53 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेजूशन नाजो 50i में 720 by 1600 और Redmi 9 Prime में 1080 by 2340 मिलता है Screen to Body Ratio नाजो 50i में 80.82 प्रतिशत जबकि Redmi 9 Prime में 83.06 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो नाजो 50i में 270 प्रति इंच जबकि Redmi 9 Prime में 395 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो नाजो 50i में एक कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की फ्रैमरी केमरा देखने को मिलता है और और Redmi 9 Prime की बात करें तो इसमें 4 camera देखने को मिलता है, जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है. बात करें विडियो camera की तो दोनों phone में 7 different type के features मिल जाते हैं. अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो, नाजो 50i में single camera देखने को मिलता है, जिसमें की 4 different features मिलते हैं. और Redmi 9 Prime में भी single camera देखने को मिलता है, जिसमें 3 different features मिलते हैं. अईए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं. hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं. GPU की बात करें तो, नाजो 50i में Power of a GE8-322 जबकि Redmi 9 Prime में Mali-G52 मिलता है. चिप सेट की बात करें तो, नाजो 50i में Unisoc SC9863A और Redmi 9 Prime में MediaTek Helio G80 मिलता है. बात करें RAM की तो, नाजो 50i में 2 Variant देखने को मिलता है, जिसमें 2 GB 4 GB की RAM मिलती है जबकि Redmi 9 Prime में एक ही Variant देखने को मिलता है, जिसमें 4 GB RAM मिल जाती है. बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो, नाजो 50i में 2 Variant देखने को मिलता है, जिसमें 32GB, 64GB की storage मिलती है जबकि Redmi 9 Prime में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करे तो Naso 50i में अप्टो 256GB जबकि Redmi 9 Prime में अप्टो 512GB है Operating System की बात करे तो Naso 50i में Android V11 जबकि Redmi 9 Prime में Android V10 QT देखने को मिलती है Battery Naso 50i में 5000mAh जबकि Redmi 9 Prime में 5020mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है Colors की बात करे तो Naso 50i में 2 Colors जबकि Redmi 9 Prime में 4 Colors ऑप्शन मिलते है सब information देखने के बाद बात करे प्राइस की तो Naso 50i में 2 Variant देखने को मिलते है जिसमें की 2GB RAM 32GB Storage के साथ 7,499 रूपीज 4GB RAM 64GB Storage के साथ 8,999 रूपीज में मिलता है और बात करे Redmi 9 Prime की तो उसमें एक ही Variant मिलता है जोकि 4GB RAM 128GB Storage के साथ 12,499 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme Naso 50i में 5 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करे Xiaomi Redmi 9 Prime की तो उसमें 4 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करे है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main camera में Redmi 9 Prime आगे है Front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में Redmi 9 Prime आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करे तो उसमें Realme Narzo 30 है दूसरा Vivo Y20G है तीसरा Xiaomi Redmi Note 10S है और last competitor phone की बात करे तो उसमें Oppo A16 है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो please like करना मत भूलना